प्लस debt, क्या कर रहे हैं हम? एक प्लस प्लस ऐनूर्स अधैकुटी को हमने किसमें इसमें कन्वर्ड कर दिया? market value of new team, liabilities हमारा क्या करेता है debt? माइनस कैश्च क्यों किया? प्लस कैश जो है वो आपके अकॉट में है व आपकर कभी भी टेक आउट कर सकते है तो कैसी मार्षी ट्रेली ओफ फर्म होगी बंदों को खुछ नहीं पता है इस कमनी के अकाउंट में कितना पैसा पढ़ा है यह डैट आपका इस प्रेंज से पढ़ा चल देगा कि आपका डैट अगर आपका 10 लाग है मार्किट वैल्य आपके 30 लाग बनती है और कम्पनी के अकाउंट में अगर इस वाद 20,000 पढ़ा रहा है तो कम्पनी की वैल्यू कितनी होगी 30 लाग प्लस 10 लाग माइनस 20,000 तो यह बनेगा 46 लाग यह बनेगा रहा है तो 46 लाग एंद 80,000 यह यह बने जाएगे तो यह बने तो गईस आज आएज विद में यह सिरफ कुछ भी नहीं है यह बालाशी ची एक्वेशन है ase is equal to the liabilities plus honor integrity इसे बोलंके company की value company की value of the asset इनके market value of asset कितनी होधेगी liabilities को हमने debt कहे दिया honor equity को हमने क्या कहे दिया market value of equity कहे दिया और क्या जीशनी से less कर दिया तो हमगा η value आ गई value of the firm, market value of the firm or enterprise value right okay any question company valuation same thing company enterprise value exactly enterprise value or market value of the firm it's one and the same thing because market value of the firm share value of the firm all right share value of the firm and company and company outsider plus insider two of the firm stock exchange and company and company and company and company let's do some examples here जैसे एक दम से आप आप मैसेज आया कि जैसे माइ कॉल इस ड्रॉप्ट मैं यह देख रहा है कि मेरे पास सारी नदर आरे मुझे और मेरे कॉल ड्रॉप कैसे होगी कि टीम सोड़ा सब आप अगात में तंग करते हैं बलकि आजकल कर रहे हैं ज्यादा तंग कर रहे हैं ओके लोगल कांगलोमिट काउपरेशन की बैलाशिट गिवन है और इस क्या कह रहे है कि ग्लोबल है 3.6 मिलियन शेर आउस्टेंडिंग और इस शेर्डिंग प्रेडिंग प्राइड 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 फॉर्टीन इसका मतलब है मार्केट प्राइड प्राइड कितनी है मार्केट कैपिलाशन कितनी हाजेगी अगर आप बैंशीट की एक्विशन लगाएं asset is equal to liabilities plus honor equity honor equity market price कितनी आजेगी 14 into 3.6 क्या बनेगा 60.4 million dollar और इसकी book value कितनी है book value honors equity कि book value कितनी है तो यहां के आप देखें honors equity 18 में कितनी है 22.2 22.2 तो आप देख रहे हो कि honor equity book value कितनी कम है और market value कितनी ज़्यादा है यहीं से आप अन्दाज़ लगाने कि यह कौन सा stock है growth stock है कैसे mb ratio निका लो market value capitalization value divided by book value more than double 2.27 right yes sir it's more than double close to value stock अगर इसका यह answer आता 2.2 times 27 आगया अगर इसका आँसर आता 10 शिर्टक confirmed है कि यह growth stock होती अभी आप confused तो नहीं मतलब आप indifferent है कि यह value और growth के दिर्मियान है राइट ओके बुकी एक्जामपल है रियान एंटर्प्राइज है 5 million share इसकी market value 108 है pump value किसकी कितनी है 50 million आपने क्या निकालना है capitalization and book value nिकालना है mb ratio nिकालना है capitalization कैसे निकलेगी 108 multiply by 5 million answer क्या आगया 490 और mb ratio क्या आगया 490 divided by 50 million answer है 9.8 अब मुझे बता हूँ यह growth stock है के value stock है इसकी 90 कैसे आया है यह तो 5.40 नहीं आना चाहिए 108 multiply by 5 5.40 5.40 sorry sorry about that I think यहां पे गल्सकी हुई है it is 98 98 98 multiply by 5 5 is 4 90 490 right market value आपके पास आगी capitalization 490 divided by 60 answer क्या आगया 9.8 IMB ratio अगर आप इसकी definition में जाएं तो value market value divided by book value according to books कितनी value होनी चाहिए 50 million और market में कितनी value है 490 million इसका क्या मतलब है कि company को contracts मिले है company का earning potential बहुत ज्यादा है लेकिन company अभी company ने अभी earning key नहीं है अगर key होती तो इसकी book value भी बढ़ना start हो जाती जिए book value बढ़ना start हो जाती तो आईसा इसा book value MB ratio भी कम होना start हो जाती guys you got my point अभी आपको contract मिल गया कि जनाब ये government के project मिल गया जनाब आपने भी फूल बनाना है जैसे ये news market में आएगी share price बढ़ जेगी और अभी आपने क्या pull बना लिया profit आपको आगया नहीं अभी नहीं आया जैसे आना start होगा आपकी book value भी बढ़ना start हो जागी retain earning start हो जागी बढ़ना ओके 98 है sorry 108 नहीं है I think I should right now take action अब इसे को मैं change करना हूँ rather than फिर मैं बोल चूँ 98 98 okay still saving कर दो कर दो कर दो क्या आपको समझ आगी? MPA देशो की? Yes, sir. Now, let's state some light on income statement. Income statement, आपको पता है, क्या शो करती है? Income at the end of the year or during the year. Performance क्या चल भी है? वो शो करती है. Balance sheet क्या करती है? Picture of a company on a specific date. लेकिन income statement आपको क्या शो करती है? What is going on during the year? Financial performance क्या चल रही है? During the year, कितनी sale हुई है? इसका माज़, ये भी बोलते हैं कि bottom line statement क्या है? Bottom line क्या है, इसी income, okay? All sale minus all expensive, end में आपको पास income ही आएगा? और ये कौन से income statement? तुसको बोलेंगे bottom line statement. तुसका घबराने की दूरेंगे जिसा ये bottom line क्या मतलब क्यूं आया है? क्यूंकि bottom में आपका answer आता है income. कैसे होती है? सबसे पहले आप sales minus cost of goods sold करते हो. Sales minus cost of goods sold. आपके पास क्या answer आता है? Gross profit. Gross profit में से आप minus क्या करते हो? Operating Expensive. Operating expenses कों से होते हैं? Selling Admin and General Expenses और राइट? ये आप less review. आपके वोपस क्या आता है? Operating income Credit profit जिब operating profit आ जाता है? उसमें से आप क्या less करते हूँ? Interest Taxes अपके अपके नेट इसम हो जाता है. ये एक sequence है income statement की. Gross profit में मायस क्या operating expenses R&D, depreciation, selling journal, admin expenses, operating income आगी इसको हम EBIT भी कहते हैं. मतलब earning before interest and taxes. इसमें पलस मायनस अदर income भी करेंगे. तो EBIT ही आएगा, normally other income हमारी बोती नहीं है, right, other income हमारी बोती नहीं है, EBIT बोलके, EBIT में से हम taxes मानस करेंगे, interest मानस करेंगे, अचा, plus को किया है यहां पर interest, कि अगर हमें interest मिल रहा है, हमने किसी को loan दिया है, हमें interest मिल रहा है, तो यहां पर वो earning में interest plus भी और मानस भी और हम पे भी करेंगे,